दोस्तों लीज इंडिया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दबाईए बिल आइकॉन को ताकि आपको मिलता रहे हमारा सबसे लेटेस्ट वीडियो नमस्कार दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में हम अपने मीडिया के सभी सातियों को बताएंगे कि आप मीडिया में कैसे जॉब पाएंगे और ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होने जा रहे हैं क्योंकि आप कोर्स कर लिया आपने आपने internship कर लिया लेकिन jobs की तलास कर रहें कहां से मिले meडिया में job यह हम आपको बताएंगी इस वीडियो में इस वीडियो को जरूर subscribe और like करें ताकि इससे जुरूरे बागी सारे वीडियो आपके पास automatically पहुंच जाए, बेल भी आवश्य में जाए देखिए दोस्तों सबसे पहली बात मैं आपको एक बात बताओ देखिए आपने internship कर लिया और आपने जो है आपने course भी आपने पूरा कर लिया, अब आपको job चाहिए सवाल है कि job आपको मिलेगा कहां और आप काम क्या कर सकते हैं जो लोग केवल अपने perspective से सोचते हैं कि मुझे मेरे अंदर ये ये talent है और मेरे को तो job मिली जाना चाहिए या जो लोग ऐसे सोचते हैं कि मेरा कोई jack होता तो मुझे कोई job मिल जाता या कोई मेरा अपना reference बहुत strong reference होता तो मुझे job मिल जाता मैं समझता हूँ इससे job आपको मिलने में बहुत कठेना यह होता दो बात है सबसे पहली बात ये है कि आप ये देखिए कि जो व्यक्ति मुझे रखेगा अपने यहाँ job पे मैं उसको क्या deliver करके दे सकता हूँ मैं उसके किस काम को कर सकता हूँ पहली understanding तो आपकी ये होनी चाहिए अगर आप TV चैनल में जा रहे हैं या फिर print मीडिया में जा रहे हैं तो TV चैनल के step A से लेकर के Z तक कितने काम होते हैं कौन-कौन से positions पे लोगों को रखे जाते हैं और वो सभी लोग उस position पे क्या काम करते हैं ठिक उसी प्रकार से print मीडिया में इतने positions होते हैं उन सभी positions पे बैठे हुए सभी लोग क्या काम करते हैं ये आपको जानना बहुत ज़रूर जैसे मान लीजे एक reporter होता है एक sub editor होता है एक editor होता है एक videography करने वाला होता है एक desk editor होता है सबके अपने अपने रोल है आखिर company क्यों अलग-अलग ये positions बनाई हुए क्यों अलग-अलग positions पे लोगों को hire करते हैं उनको sell दी देते हैं क्योंकि इनका काम अलग होता है अगर आपने एक अच्छे जगह से internship किया होगा तो आपको वहाँ जरूर ये समझाया गया होगा कि TV channel के अंदर news media के अंदर कितने positions होते हैं और उन positions के सब क्या काम होता है print media में कितने positions होते हैं उन सब क्या काम होता है इंतरात्मा से ये आवाज आ रही है कि मैं trainee reporter बन सकता हूँ मतलब आपने कुछ नहीं सीखा है मतलब आपने बिलकुल भी कुछ नहीं सीखा है आप trainee reporter trainee reporter कोई नहीं रखेगा आप एक trained व्यक्ती को trainee के तोर पर रखा जाता है ताकि वो हमारे organization के हिसाब से काम कर सके समझ रहें बात को ये बहुत important बात है जो मैं आपको कह रहा हूँ तो पहले आपको job धूनने से पहले आपको trained होना जरूरी है मतलब trained कैसे होंगे आपने course पूरा कर लिया आपने जो है internship कर लिया internship के दोरान ही आपको trained होना परेगा कैसे trained होंगे आपको field में भी जा करके काम करके देखना होगा आपको social media पे भी काम करके देखना होगा आपको stories भी लिखना होगा आपको web media पे भी काम करना होगा आपको desk पे भी काम करना होगा आपको वीडियो भी एडिट करना होगा आपको एंकरिंग भी करना होगा आपको सभी तरह के काम इंटरंशिप के दोरान करने चाहिए जहां इंटरंशिप कर रहे हैं वहां उनसे बोलें कि आप इंटरंशिप करो के दोरान ये प्रोवाइड करो और आप भी उनको समय दें इन चीजों के लिए जब आप सभी तरह के काम करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप किस काम में बहतर हो रहे हैं आप उस काम में अपने आपको number one बनाएगे जिस काम में आप बहतर कर रहे हैं चाहे वीडियो एडिटिंग हो चाहे रिपोर्टिंग हो एक रिपोर्टर के लिए क्या इंपोर्टेंट है अगर आप रिपोर्टिंग करना चाहते हैं आप मुझे बताईए एक रिपोर्टर आप बनना चाहते हैं नौकरी चाहिए तो क्या इंपोर्टेंट है नमबर वन पॉलिटिकल रिपोर्टर बनना चाहते तो पॉलिटिकल नॉलेज आपका सोर्स सोर्स इन्फोमिशन कहां से लेंगे आप यह सब बहुत जोग है तो यह सब कुछ आपके अंदर इंटर्णशिप के दौरां आ जाना चाहिए तभी आप कहीं भी जाएंगे और ठोक कि आप ले सकते हैं दूसरा चीज़ यह है कि आप पी सीवी बहुत अच्छे बनने चाहिए का हमारे कॉंटैक्ट कर सकते हैं आपका सीवी किस तरीकेcules बनना चाहिए क्या mention करना चाहिए CV के अंदर क्योंकि CV से ही जो interview लेना वाला होता हूँ पहली बार में पता कर लिता है कि आपके अंदर क्या है आपको interview के लिए preparation कैसे करना चाहिए ये सब भी बहुत important होता है तो अच्छे तरीके से jobs पाने के लिए पहला आप अपने आपको train करें दूसरा आप देखे कहां पर vacancies हैं और उस vacancy पे जाकर के interview दें लेकिन आप clear रहें कि आपको किस position के लिए job चाहिए और बिलकुल उस position की ही बात करें ना कि आप मुझे कोई भी job दे दें मैं मीडिया में काम करना चाहता हूँ ऐसे नहीं होता है ना तो मुझे लगता है कि इस वीडियो को देखके आपको कुछ लाब हुआ होगा अगर आपके कुछ specific प्रश्न भी होंगे इस से तो आप इस description में जाए इसमें email ID लिखा हुआ है हमारा help line number लिखा हुआ आप जाकरके उन help line number पे description पे help line number पे या email पे या comment करके अपने सवाल पूचे हम लोग बिल्कुल आपको जवाब देंगे आप हमारे office में भी आके contact कर सकते हैं वहाँ पर भी आपको बहुत अच्छे दरीके से गाइड करने की कोशिश करेंगे जन्यवाद